अभी अभी निव सूचना जारी JP University के सभी छात्रों के लिए 2021-2024 BABC Become Part 1 के जितने भी छात्रे इस वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को पूरा ध्यान से देखें क्योंकि अभी अभी निव नोटिस जारी हुआ है JP University के All Students के लिए दोस्तो BABC Become Part 1 के जितने भी छात्रे जो एड्मिसन ले रहे हैं अभी एड्मिसन नहीं लिये हैं जिनका फास्ट लिस्ट में नाम आया था उनके लिए बहुती बड़ी ख़बर निकल कर आया है साथी साथ सेकेंड मेर्क लिस्ट कब जारी होगा और Gesetzentwurf मेर्क लिस्ट में किण किन छात्रों का नाम आएगा आड्मिसन कब होगा है साथी संकारी जनकारी इस वीडियो में दी गई है वीडियो को पूरा ध्यान से देखें ठीक है तो वीडियो को फटऊ-फटऊ लाइक नहीं कह offer लाइक करत रो और चैनल पर निव ज़रो तो subscribe भी कर लो नीचे लाल कलर का subscribe का उफ संदिकराओंगा क्लिक कर दो जैसी subscribe करोगे बगल में घंटी का उफ संदिकी का उसको भी दबात कि आने वाली पूरी जणकारी update भी update सबसे पहले आपको मिले दोस्तों हमने आप लोगों के लिए टेलीग् लिंक मिल जाएगा आप लोग वीडियो को पूरा देखलो ठीक है फिर जाकर जोईएगा तो चलिए आप लोगों को बता दूता हूं यहाँ पर दिखें सबसे पहले आपको यह बता दूमें सबस्टूडेंट्स को कि आप आप लोगों को दिख रहा है कि सब अंगीबूत वे संबंद महाविद्यालों को परपहारी परचारों को सुचित किया जाता है कि सुचित किया जाता है कि असना तक 17.2.24 में निर्दे सुनसर परफम मेदा सुचित से अभ्यारतरी का नमांकन सुनस्चित करेंगे कोई भी एडमिसन सिविकार नहीं किया जाएगा सभी स्टूडेंस ध्यान से सुन लिजिए आड तारीक के बाद कोई भी एडमिसन नहीं लिया जाएगा क्योंकि ये परिच्छन यंत्रक डॉक्टर अनिलकुमार सिंग जेपी इंवर्शिटी के जो परिछन नियंत्रक है उन्होंने यादेस दिया है कि सभी छात्र आड तारिक तक आप लोग अपना-पन अड्मेशन करवा लिजी अन्य था आपका कोई भी आड्मेशन सिविकार नहीं किया जाएगा ध्यास से सुन लिजिए और वीडियो को सेर कर दीजिए सभी स्टूडिन्स के पास यहाँ पर देखें बता रहा है कि आवियारत्री अपना नमांकर निर्धारिती थी कि अंदर अगर नहीं लेंगे तो उनके नमांकर की दावेदारी असिविकार कर दी जाएगी यानि कोई भी नमांकर एड़्मिंसान नहीं लिआ जाएगा सिवकार नहीं किया जाएगा ठीक है राज्य सरकार द्वार नीर्धारी शीर्ट पूर्व में हस्तकत करा दिया गया है कि सत्थ परतिसात अनुपालन सुनिशचित करेंगे नमांकर में सुलकसर रचना जो पूर्वों में भेजा गया है वही लगेगा ठीक है देखिए नमांकन के लिए जितने भी जो सेकेंड मिर्क लिस्ट में जिनका नाम आएगा जान लीजिए क्या-क्या डॉकमेंट लगेगा ठीक है नमांकन के लिए इंटरमीडियर का आंग पात्र और पर लांक परमान पत्र लगेगा ठीक है और अप लोगों का बस यही सब लगेगा फिर से आगर आपके पास प्रावेजिनल परमान पत्र है तो ओभी लेजेगा ओभी लगेगा ठीक चलिए ये तो मैंने आपको बता दिया अब मैं आपको यह भी बता दूं सब इस्टोडेंस क का नाम आएगा ठीक है 10,000 students का नाम आएगा ध्यान से सुन लिजिए 10,000 students का ही second miracle list में नाम आएगा सभी छात्रों को तो बाकी में आपको ये भी बता दूँ कि आप लोगों का second miracle list के बाद third miracle list भी जारी किया जाएगा ठीक ना तो आप लोग टेंशन में लिजेगा third miracle list भी जारी होगा सभी श्टूडेंस का आप लोग बस इंतिजार करें वेट करें जैसे को information आता है new notice और भी अगले update के साथ मैं आपको त्रूंद वीडियो बना दूँगा और आप लोग हमारे वीडियो अच्छी लेगे तो वीडियो गयार सेर कर दो फड़ा फड़ा फड़ फेस्बुक वाटसप इस्टेक्राम टेलिग्राम ट्यूटर जितने भी अप्ली केसन चलाते हो सभी जीगा सेर कर दो कि सभी दोस्तों को मालूम चल सके ठीक है अन्य था बहुत सारे सब्सक्राइब करके धन्यवाद यहीं से वीडियो समाप्त करते हैं तब तक के लिए टेक केर गुडबाए